न्यूस एटी इंडिया आपिशी जी जोर्दार तालिया करिए अगले सेशन के लिए कोकि अगला सेशन बहुत जोर्दार है और प्रभावी है और इस सेशन की शायद इसमें देश में हर व्यक्ति सेशन को देखना सुनना चाता है मेरे साथ मौजूद है इस समय इस शेशन के लिए दिल्ली सरकार की शिक्षा मंत्री आतिशी जी जोरदार तालियो से उनका अभिनंदर करिये और संसत से सीधा आ रहे हैं अपना भाशन समाप्त करके डॉक्टर सुधान शुत्रवेदी उनका भी अभिनंदर है आतिशी जी सुधान शुजी आप दोनों का इस मंच पर अभिनंदन है सवालों की फेरिस्ट बहुत लंबी है लेकिन शिकायतों की फेरिस्ट भी बहुत लंबी है सुधान शुजी विपक्षकी वो कहते हैं कि किसी को आप छोड़ते ही नहीं ऐसा क्या करते हैं बताइए जरा किसी को छोड़ते क्यों नहीं देखें आम आदी पार्टी को छोड़ दिया जाए चूंकि ये 2013 में बने थे बाकी जित्ती पॉलिटिकल पार्टी हैं पिछले 30 सालों में 30-35 सालों में कोई एक लोग सभा बता दीजे जिसमें इनके किसी नेता ने प्रश्टाचार के किसी ने किसी आरोप में कोट कचेरी और जाच एजंसी को चक्करना काटाओ अब आज ही देखिए जी आज कल जैसे दो का बड़ा चर्चा में है ना जारखंड और बिहार तो एक छोटी सी बात कहता हूँ आज आरोप हमारे उपर है ने नी मैं उधारन देना चाहता हूँ कैसा आरोप है आज हम लोग पे आरोप है कि हम लोग उनको फसा रहे हैं जेम इसान सदों ने पैसा लेकर कॉंग्रेस की सरकार को बचाया तो कहीं बीजेपी थी क्या मोदी जी हमिशा जी का नाम था क्या लालू प्रसाद यादव जी 1997 में जेल चले गए अब बताइए हम लोग युवा वस्थास से पूरी पार कर गए लालू जी को जेल से अंदर बाह अंदर बाहर देखते हुए और कहते हैं साब बीजेपी कर रही 2014 के बाद अब इनके साथ एक अलग इस्तिती है एक वो पार्टी है जो भारत की राजनीत की सबसे पुरानी पार्टी है पुरानी धुरानी पार्टी है यह नई पार्टी है यह अजब अलबेली पार्टी है यह एक्सपरिमेंटल पॉलिटिक्स करते हुए डेट्रिमेंटल मोड में जाके फस गए यह आये और इन्हों कहा यह हम आएंगे और दुन्या बदल देंगे यह कर देंगे अब दो में से एक बात थी या तो मैं यह कहूँ कि इमैचोर थे या बहुत सयाने थे अगर कि जिस पार्टी के विरूद इन्हों ने शपत ली थी कि हम साब कभी भी इसका समर्थन नहीं लेंगे उसी को बैइमान कहके और प्रचार करके वो याद करी है सीला दिक्षे जी का नाम लगा के आटो के पीछे लगा रहता था वगेरा वगेरा और साब हमें 1951 में बने 72-73 साल हो गए हमने आज तक कॉंग्रेस से समर्थन नहीं लिया इन्होंने 73 दिन में समर्थन लिया सरकार बनाने के लिए और आज भी चंडिगर को लेके अभी हमारे उपर जंगडेंगे इस सवाल में आउगा चंडिगर के पर आप ऐसे बचके मत निकलिए लेकिन क्योंकि चंडिगर पर बहुत सारे बाते हैं शिकायते इनकी भी है और शिकायते आपकी भी है लेकिन आतिशी जी सवाल यह है कि साफ सुत्री राजनीती की बात करके आम आदमी पाटी आई और देश की खास्टब पर दिल्ली की जंता ने और पंजाब की जंता ने भरपूर प्यार भी दिया लेकिन आखिर ऐसा क्या हो गया कि आपको कॉंग्रेस के गड़बंदन में जाके शामिल होना पड़ रहा है लालू यादव के साथ खड़ा होना पड़ रहा है क्या आपको नहीं लगता यह आपके वोटर को सहन नहीं होगा बेखिए अमdeath और आपका सवाब देने से पहले बजह सुधाशु जी की सवाब देने से सब्धे पहले मुझे सुधानशु जी क कई BATOM पर रिसपाूंट तो करना पड़ेcartीता health डीए सुदानशु जी बात करते हैं, कि JIMM ने इसा किया, कांग्रिस ने इसा किया, पर फोड़ा सा सुदानशु जी की पार्टी का भी रिकॉर्ड देख लेते है, ये कहते हैं, कि हम तो किसी के खिलाफ कुछ नी करते, पर ऐसा कैसे होता है, कि इनकी ED, इनकी CBI किसके खिलाफ कभी Erwin Kejriwal के खिलाफ करती है, कभी Hemant Sorain के खिलाफ करती है, कभी Staline के खिलाफ करती है, कभी Mamta Banerjee के खिलाफ करती है, क्या इस देश का सारा भरष्टाचार विपक्षी दलों नहीं किया है, इनकी पार्टी के लोग दूद के दुले हैं, और नासे वितना वो विपक्षी दल के नेता, जैसे ही इनकी पार्टी में शामिल हो जाते हैं, वो भी दूद के दुले हो जाते हैं, इसके कुछ उधारण दूँगी, Hemant Viswa Sarma जी, उनके भरष्टाचार पे सुधानशु जी की पार्टी ने पूरा बुकलेट निकाला था, ED का केस हुआ, CBI का केस हुआ, Hemant Viswa Sarma जी भारतिय जनता पार्टी में शामिल हो गए, उनकी वाशिंग मशीन में धुल गए, सारे ED और CBI के केस खतम हो गए, शुवेंदू अधिकारी जी, शुवेंदू अधिकारी जी के भरष्टा चार नार्दा स्कैम, चार्दा स्कैम, चिट फंड स्कैम, कई चुनार ल स्कैम, कोपरेटिव स्कैम, उनके खिलाफ ED, CBI के इतने सारे केसे, चागन भुझबर जी लेटेस्ट एग्जाम्पल हमारा, जैसे ही भारतिय जनता पार्टी में शामिल हुए, आपको पता है, ED ने महराष्टरा हाइकोर्ट में क्या कहा, उनोंने कहा हमें चागन भुझब आपको पता है, तो इसलिए हम केस बंद कर रहे हैं, तो देखिए ये बिलकुल साफ है, कि आज केस होना, आज ED के चापे पढ़ना, CBI से गिरफतारी होना, ये किसी ब्रष्टाचार से जुड़ा हुआ नहीं है, ये ब्रष्टाचार के खिलाफ लड़ाई नहीं है, ये सा वर्ष्टाचारि को अपनी पार्टी में लाने की कोशिश है, कि उन Commonwealth के क्रोब है, और सारे वर्ष्टाचारी हमारी पार्टी में आजाए, ये सुदान्शु जी की पार्टी कर रहे है, मैं आगे लेने क्या प्रियास करूँगा आपसे आतिशी जी, लेकिन सुदान्शु अब अर्विन जी ने तो बोला कि 25-25 करोड़ पे का ओफर देने का आरोप है, उनकी सरकार गिराने का आरोप है, ये सब आरोप है, लेकिन आप भी तुरंट कारवाई करते हैं, मतलब पुलिस का नोटिस खचाक बेज दिया, देखें ये वो पार्टी कह रही है, जिसका आनापन था या वो बचका नापन था, अब ये मैं दर्शकों के विवेक पे छोड़ता हूँ, कि उस समय जो कुछ कर रही थी, कह रही थी, आम आदनी पार्टी वो क्या करी थी, अब दूसरा, आपकी बात में संशोधन कर दूँ, हमने किसी नेता खिलाफ कोई केस विड्र अचानक कहते नहीं हुआ था हमारी सरकार भरस्त थी, हमने बड़ा ब्यानक भरस्त आचार किया था, और यह यह किया था, यही अजीत पवार के बारे में इनकी सरकार, यानि इनका मतलब इंडिकरड बंदन की सरकार का, ओफीशल स्टेंडे के ऐसा कुछ हुआ ही नहीं, इनके 62-63 विदायक है 90% मेजॉरिटी और 2-3 टूटे तब कुछ हो सकता है और फिर ये कहते हैं कि साम हमारी पाटी तोड़ी जा सकती है मैं बताना चाहता हूँ हम सबसे लंबे समय पोजीशन में रहें कभी BJP का वर्डिकल डिविजन हुआ अरे क्या आप बात कर रहे हैं हमने तो वो वो चीज़े दे ली हैं जो एमर्जनसी के फर्जी केसे जॉर्ज फर्नांडिस जी को हद्कड़ी लगाके सड़क पे चलाये गया एक अपराधी के तरह बड़ोधा डानामाइट केस में जो कि आज के जमाने में टर्रिस्ट में इक्विलेंट था और जेल से 3,44,000 से जीते मानेवार मैं कह रहा हूँ जनता की अदालत हो या नियाले की अदालत हो हमने दोनों जगे लड़ाई जीती है और ये दोनों जगे पीछे हैं मैं एक और बात कहूँ वैसे एक और एक केजरिवाल जी का ट्वीट है 2012 में शरत तवार जी के बारे में ऐसा ऐसा एक ले आज पर आज पर आजाते हैं ये 25 करोड के ओफर का क्या मामला है ये जो आम आदमी पार्टी आरोप लगा रही है कईने तौक खिलाप कपिल सिबल जी के खिलाप मनीस्तिवारी जी के खिलाप कि आप हिट अडर्न करते हैं जैसे आरोप लगाते हैं और फिर भाग जाते हैं अभी आपने प्रेस कॉनफरेंस भी करी इस पर आप क्या कहरा चाहते हैं क 왜냐하면 बीजेपी कह रही है कि अगर कुछ है तो recording आम आदनी पाटी सामने रखे, पटल पर रखे, दूद का दूद और पानी का पानी हो जाएगा, तो recording रखनी चेहिए आप लोगोगों, बिल्कुर रखेंगे, समय आने पर जरूर रखेंगे, इनी के पाटी की उपाध्यक्ष, शे की मेजॉरिटी नहीं थी अर्विन केज रिवार जी की इस्तीफे के बाद भातिय जंता पार्टी ने ऐसे बुर्जोर कोशिश करी थी आप अधनी पार्टी के विधायकों को तोड़ने की तब थोड़ा महंगाई का जमाना इतना नहीं था तो शेर सिंग डागर जी ने मात्र पार्टियों को तोड़ तोड़ कर तोड़ कर तोड़ कर सरकार बनाती है गोवा में कॉंग्रिस के विधायक किसने तोड़े और अपनी सरकार बनाई करनाटिका में कॉंग्रिस और जेडियो के विधायक किसने तोड़े और सरकार बनाई महराष्ट्रा में शिरसेना के unfortunately दूसरे चैनल की क्लिपिंग है उस जब करनाटिका का चुनाव हुआ था 2019 में तो राम माधव जी यह मैं नहीं कह रही हूं यह राम माधव जी के शब्द है उनको एक टीवी चैनल के आंकर ने पूछा कि देखिए आपके तो नंबर पूरे नहीं हुए है होते हुए भी यह सरकार बनाते है हुए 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 है